हैलो फ्रेंड मैं राकेश रोसन लर्न टेक टू टेक चैनल से और आज जो मैं वीडियो लाया हूँ उसमें मैं नेमसे 2018 में जो कम्प्यूटर सेक्षन में कॉस्टेन पूछे गया थे उन कॉस्टेन को मैं सॉल्व कर रहा हूँ तो चलिए स्टार्ट करने से पहले ज़स्ट मै तो यहां पर आप देख रहे हैं कॉस्टेन यह है कि रूट अंडर 224 और यहां पर इसका बेस आर दिया हुआ है इक्वल टू 13 और उसका बेस आर दिया हुआ है तो यहां पर हमें आर का वैल्यू निकालना है तो दोस्तों यहां पर जो हमारा कॉस्टेन है वह है रूट अं स्कूर आर बेस हमारा आरी रह गिया, तो अगर कोई बेस आर होता है तो उसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, यहां पर 2 into आर स्कूर, 2 आर और फिर 4, उसी तरह यहां पर क्या हो जाएगा, 1 into आर, प्लस 3 और उसका पावर 2, क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि जैसे आपको पता है, कि अगर कोई number आपका 101 है या binary में होता है तो आप क्या करते हैं? वही सेम काम हम यहां कर रहे हैं यहां पर लाज डिजिट में 4 का 4 इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि r का पावर 0 करेंगे तो फिर 1 ही आएगा इसलिए ठीक है? अब इसको आपको solve करना है जैँ 2r2 प्लस 2r प्लस 4 और ये r प्लस 3 का whole square हो जाएगा तो क्या होजाएगा? r2 प्लस 6r प्लस 9 यहाँ पर आप इसको आप solve कर सकते हैं 2r r2 है तो 2r2 माइनस r2 r2 हो जाएगा यहाँ 2R है यहाँ 6R है तो –4R हो जाएगा 4 है यहाँ 9 है तो 4-9 –5 हो जाएगा अब इसको आफ फैक्टर कर लें तो यहाँ पर अगर हम फैक्टर करते हैं तो –5R प्लस R-5 equal to 0 तो R common हो जाएगा तो R-5 प्लस 1 R-5 equal to 0 तो अगर इसको हम फिर से यहाँ पर देखते हैं तो क्या आ गया r minus 5 और r plus 1 equal to 0 तो यहाँ पर r का value minus 1 और 5 निकला तो base कभी भी minus में नहीं हो सकता है positive में होगा तो यहाँ पर answer आपका r equal to 5 आ गया तो दोस्तों इस तरीके से इस question को आप solve कर सकते हैं तो दोस्तों उसके बाद दूसरा question है कि 43 base x है then y3 base 8 है then the number of possible solution मतलब x और y कि कितने ऐसे combination हो सकते हैं जिसके लिए यह जो हमारा given equation है यह true होगा तो सबसे पहले अगर हम base की बात करें अगर किसी का base n है ठीक है तो उसमें जो number of digits होंगे वो कहां से कहां तक होंगे 0 से लेके n-1 तक होंगे जैसे आप देखेंगे अगर binary है तो 01 अगर octal है तो 0 से 7 क्योंकि उसका 8 base होता है अगर hexadecimal है तो 0 to 15 क्योंकि उसका 16 base होता है तो एक कम तक होगा 0 से start होगा तो इसका मतलब यहां पर x लिखा हुआ है ठीक है मतलब x जो है वो आपका base है और यहां पर क्या है 43 लिखा हुआ है इसका मतलब जो x का value होगा वो जो भी होगा वो greater than equal to 5 होगा मतलब इसका base जो है 5 या 5 से उपर ही होगा 5 से नीचे possibility नहीं है क्योंकि अगर मानीजे 4 होता तो फिर यह 0 से 3 ही लिख पाते है 4 नहीं होता 4 है इसका मतलब minimum 5 base है जादा तो कुछ भी हो सकता है उसी तरह अगर हम y की बात करें तो यहाँ पर क्या है 8 है इसका मतलब 0 से 7 डिजिट ही हो सकते हैं इसका मतलब y जो होगा वो क्या होगा less than equal to 7 होगा मतलब 7 होगा या 7 से कम होगा ठीक है यह possibility हमारा बन रहा है अब हम इसको solve करते हैं जैसे इससे पहले वाला equation solve किये थे तो 4 into x plus 3 equal to y into 8 plus 3 तो यह अगर हम इसको solve करेंगे तो देखते हैं क्या आता है 4x फिर उसके बाद plus 3 equal to 8y plus 3 तो 3 3 cancel हो गया तो यहाँ पर 4x equal to 8y तो 4 to 8 तो यहाँ पर हमारा निकल के आया x equal to 2y इसका मतलब x का जो value होगा y से दुगना होगा ठीक है यह possibility है अब हम देखते हैं कि अगर इसके हिसाब से अगर देखें इन दोनों के हिसाब से और फिर x का value y से double हो इस possibility को अगर हम देखें तो कौन कौन से combination निकल सकते हैं तो सबसे पहला combination 6 3 निकलेगा क्योंकि यहाँ पर देखिए y का value अगर आप 3 लेंगे ठीक है तो 7 से छोटा है पहले आप ऐसे कर लें कि 7 से छोटा होना चाहिए y का value तो आप क्या कर लें 3 4 5 6 7 तक कर सकते हैं अब देखिए 4 तो 4 का double 8 होता है तो 8 जो है 5 से बड़ा है तो विलकुल combination बनेगा ठीक है उसके बाद 5 है तो उसके बाद 5 तूजा 10 तो यहाँ पर 10,5 लिखेंगे तो भी possibility बनेगा क्योंकि 10 जो है 5 से बड़ा है उसी तरह 6,12 और 7,14 तो इस तरह से आपके इतने possible जो है possibility बन रहा है इसके solution के तो 1,2,3,4,5 तो इसका जो answer होगा वो होगा 5 इसका मतलब इसके जो number of solutions होगे वो 5 होगे तो इस तरह से दोस्तों आप जो है solve कर सकते हैं तो आपने देखा computer section के जो question होते हैं वो बहुत आसान होते हैं बट थोड़ा tricky होते हैं और आपको computer की knowledge होनी चाहिए और इन जितने भी question को मैंने बनाया उसमें आपने देखा होगा कि number system का का काफी use है तो आप number system अपना strong कर इसके लिए आप जो है number system पे मैंने पूरा video बना रखा है अपने channel में तो वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं और चाहे तो यहाँ पर link भी आ रहा है उपर आई में तो वहाँ पर भी आप जाके देख सकते हैं तो चलिए friend I hope कि आपको video पसंद आया होगा अच्छा लगा त शेयर करें कमेंट करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करका तो सब्सक्राइब कर ले अर बगल में जो बैल जो ज़रू क्लिक करें जिससे मैरे जितने वी नाइव वीडियो जेंकर नाट एक किसन आपको मिता थैंक्यू और गुड़ बाए